हेलो दोस्तो मैं धीरज आपके अपने येट्यूब चैनल और आपका स्वागत है दोस्तो मैं इस टोफिक पर आपको हीरा और ग्रेफाइट के बीच अंतर को बताऊंगा तो ये टोफिक बहुत ही इंपोंटेंट होने वाली है इसलिए वीडियो पूरा देखिएगा और साथ ही लाइक, सेर और सस्क्राइब जरू कर दिजेगा तो चलिए सबसे पहले हम हीरा के बारे में जानते हैं हीरा जो होता है वो कार्बनिक का क्रिष्टिलिय अरूप होता है ठीक है इसका प्रैक्तिक स्रोज जो होता है वो किम्बर लाइट पत्थर होता है यह वीशु में दच्छिन अफ्रिका, ब्रांजील, संजुतराज अमेरिका, ओस्ट्रेलिया, आधी देशों पाया जाता है भारत में हीरा गोलकुंडा, अनत्पूर, बेलारी, पन्ना, आधी अस्तानों पर मिलता है कुछ विख्यात हीरा जैसे कुनी, नाल जो की 3032 केरट का होता है, हॉप जो की 445 केरट का होता है, कोहिनूर जो की 146 केरट का होता है और पीट जो की 136 केरट का होता है लगबग में काला हीरा जिसे बोर्ट कहते हैं काच काटने चट्टानों में छेत करने तता अइन पत्थरों पर पॉलिस करने में लाया जाता है हीरा जो होता है वो द्रव में नहीं गुलता है इस पर आमल छार आदी का कोई परभाव नहीं पड़ता है वायू की अनुपस्तिती में 2000 डिग्री सेल्सियस ताप पर यदि इसको गर्म किया जाए तो ये ग्रेफाइट में परिवर्तित हो जाता है हीरा के बारे में इंपोर्टेंट बाते जो की जानना बहुत ही जरूरी है पहला है यहाँ कठोर होता है ठीक है दूसरा है यहाँ बिधूत का उचालक होता है बहुत ही इंपोर्टेंट है याद कर लिजेगा अगला है यहाँ कागज पर निशान नहीं बनाता है इसका आप पूसन निर्मान में काम आता है ठीक है यह पारदर्शी अम रंगहीन होता है चली एगला ग्रेफाइट के बारे में जानते हैं ग्रेफाइट भी कार्बनिक के अतियंत ही उप्योगी किस्टली अपरूफ होता है यह मुख्यत भारत स्रीलंका साइबेरिया इटली युएसे आ ग्रेफाइट के अप्योग पेंसिल तथा रंग बनाने में होता है जी हाँ पेंसिल में परियुक्त होने वाला काला सिशा ग्रेफाइट होता है ग्रेफाइट के बारे में इंपोंटेंट बाते जो की जानना बहुत ही जोर्री है पहला है यहां मुलायम होता है याद रखि घुचिक घनातुव 2.2 होता है बहुत ही इंप्वोंटेंट है याद रखेगा इसके रवो की सेंख्या सटकोनिय जालक सता के रूप में होती है ठीक है इसे आभुशन का निर्मान नहीं होता है इसमें आभुशन का निर्मान नहीं होता है और लास्ट पॉइंट है यह पारदर्सी एम राक के रंका होता है. याद रखेगा यह पारदर्सी एम राक के रंका होता है. दोस्तों, इस टॉपिक पर इतना है. अगर यह वीडियो आप दो तीन बार देखोगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगी. फिर मिलेंगे नए एजुकेशनल वीडियो के थांक यू